Hello everyone, Swami Vivekanand institute में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं नितिका हाजिर हो गई हूँ आपके सामने लेकर library and information science related video. So basically काफ़ी टॉपिक्स हम इसमें कवर कर चुके हैं। अगर हम बात करें UGC-NET सिलेबस की, तो आप उसमें चेक करेंगे कि ईच एंड एवरी टॉपिक के जो भी एस्पेक्ट्स हैं या मेन टॉपिक्स हैं उन पे हम वीडियोस बना चुके हैं। ऐसे ही एक टॉपिक को जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी न्यू टॉपिक है, दैट इज़ plagiarism. Plagiarism जो बेसिकली आया है या पूछा गया है वो काफ़ी बार पूछा जा चुका है और इन केस आने वाले टाइम पे भी पूछा जा सकता है। तो आज हम उस रिलेटेड Information प्रिपेयर करने वाले हैं। सो, बात करते हैं plagiarism की। Plagiarism क्या होता है या उसका क्या कंसेप्ट है, क्या टाइप है। Plagiarism it's a kind of a cheating someone else work. Basically plagiarism माना जाता है कि आप कॉपी कर रहे हो किसी और का वर्क और एज इट इज़ प्रेजेंट कर रहे हो, ये बता के कि वह आपका अपना कार्य है या अपना काम है। ठीक है, plagiarism को अगर हम थोड़ी नॉर्मल भाषा में समझे तो बेसिकली उसका जो अर्थ था या फिर उसका मीनिंग है that is related to kidnap करना। किडनैपिंग किसी चीज़ की भी हो सकती है, किसी पर्सन की भी, तो दैट फील्ड रिलेटेड plagiarism दिया गया। Plagiarism बेसिकली टर्म क्यों आई सामने? जब देखा गया कि काफ़ी पीएचडी रिपोर्ट्स या जहाँ पे ओरिजिनल वर्क होना चाहिए वहाँ पर कॉपीड वर्क मिल रहा है और मैनुअली वो चेक नहीं कर सकते, तो different plagiarism software, plagiarism technique को लाया गया सो दैट हम उसमें से कॉपी कंटेंट को या जो भी किसी और के कंटेंट एंड कोटेशंस है जिनको थोड़ा सा इंटरटेन इंटरचेंज करके प्रोवाइड किया गया है उनको फाइंड आउट कर सके और प्रॉपरली चेक करके ओरिजिनल वर्क को साइड करके कॉपी वर्क उसमें से निकाल सके, ताकि जो भी पीएचडी अवार्ड हो, ज़्यादातर बेसिकली डॉक्टोरियल डिग्रीज़ के लिए और या पीएचडी रिपोर्ट्स के लिए प्रोवाइड किया जाता था, बिकॉज वहाँ पे ओरिजिनल कंटेंट पब्लिश किया जाना चाहिए। तो वही चीज़ ध्यान में रख के plagiarism टर्म को लेकर आया गया लाइब्रेरी साइंस फील्ड के अंदर। यहाँ पे तो ईच एंड एवरी डॉक्यूमेंटेशन है, तो plagiarism चेक होना या plagiarism को डिटेक्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ताकि एक्यूरेट और पर्टिकुलर ऑनर की Information ऑनर के थ्रू ही मिल सके। किसी का भी चीटेड कंटेंट, किसी और का कंटेंट किसी और जगह पर ना मिले और किसी और की चीज़ों का मिसयूज़ ना हो, इन सब चीज़ों के लिए plagiarism टर्म को लाया गया और डिफाइन किया गया। आइए थोड़ा डिटेल में जानते हैं इसके बारे में।
Now plagiarism concept, what is plagiarism? Plagiarism के बारे में जो भी चीज़ें हैं वो हम यहाँ पे पढ़ेंगे। So plagiarism is a is derive from the Latin word. अगर आपसे पूछा जाता है कि कौन सी भाषा का शब्द है तो ये लैटिन वर्ड से लिया गया है, विच इज़ प्लेगैरिसिस। प्लेगैरिसिस से लिया गया है जिसका मीनिंग होता है किडनैपिंग। किडनैपिंग करना दैट मीन्स plagiarism, यानी किसी और कंटेंट की, किसी और के आइडियाज़ की किडनैपिंग करना। Okay, that means passing off someone else work without giving any credit. For example, अगर आप, अ, और भी चीज़ का लेकर करें, अगर आप किसी को कंसेंट के विदाउट उसका कंटेंट चीट कर रहे हैं, ले रहे हैं और उसको उसका प्रॉपर क्रेडिट भी नहीं दे रहे, जो भी वो प्रॉपर क्रेडिट वो माँगता है आइदर इन मॉनेटरी टर्म्स या आइदर इन कोई भी टर्म्स के अंदर, वो क्रेडिट भी आप उसको नहीं दे रहे, दैट मीन्स आप उसका फॉल्स यूज़ कर रहे हैं। वो फॉल्स यूज़ को रोकने के लिए plagiarism डिटेक्शन सॉफ्टवेयर्स या plagiarism टेक्निक लेकर आई गई। Plagiarism आपका किसी और का आप work without any consent use कर रहे हो, या फिर plagiarism is a term in which claiming someone else work as your own without his her consent. किसी और के वर्क को आप प्रोवाइड कर रहे हो, चाहे वो इंटेंशनली हो चाहे अनइंटेंशनली हो। समटाइम्स हमें लगता है कि that is our original work, that is our original line, पर वो पहले से ही किसी ने और ने भी बना चुकी है, पब्लिश हो चुकी है, तो दैट मीन्स वो अनइंटेंशनली आपने उसका plagiarism वहाँ पर अकर किया। तो ये सारी चीज़ें plagiarism के अंदर शामिल होती है। इट इन्वॉल्व्स कॉपिंग वर्ड्स और आइडियाज़ ऑफ समवन एल्स। किसी के वर्ड्स, सिमिलर वर्ड्स को कॉपी करना, किसी के आइडियाज़ को कॉपी करना। जैसे कि हम बेसिकली बहुत सारी प्रीवियस वीडियोस के अंदर डेफिनेशंस लिखते हैं तो हम अकॉर्डिंगली लिखते हैं कि ये अकॉर्डिंग टू एस आर रंगनाथन है, ये अकॉर्डिंग टू ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है, यानी कि आप उनको बता रहे हैं कि ये हमने डेवलप नहीं करी है, ये हम यहाँ से डेफिनेशन लेकर आए हैं, प्रॉपर उनको उनका क्रेडिट देकर। दैट मीन्स वो अगर आप अपने वर्ड को डाल दो, लिख दो कि ये आपने इन्वेंट किया है, दैट मीन्स आप उसका plagiarism कर रहे हो, ठीक है। It provides information by changing word by but follow someone else sentence और information स्ट्रक्चर। कभी कभार क्या होता है, जैसे एक पर्टिकुलर लेटर डिफाइंड है या एक पर्टिकुलर information सोर्स है, उसमें से कुछ वर्ड्स इंटरचेंज करके, कुछ लाइनों को स्ट्रक्चर थोड़ा इधर से उधर करके वो न्यू डॉक्यूमेंट बना दिया जाता है, जबकि है क्या वो कॉपी कंटेंट। आप किसी का स्ट्रक्चर फॉलो कर रहे हो, किसी के वर्ड्स इधर से उधर कर रहे हो, दैट डजेंट मीन कि वो पूरा डॉक्यूमेंटेशन जिसने इन्वॉल्व किया है वो चेंज हो गया। जो उसकी वैल्यू है, जो उसका बिलीफ है, जो उसके आइडियाज़ हैं, वो तो आपने कॉपी किया, दैट मीन्स वो plagiarism के अंदर आता है। तो ये सारी चीज़ इन्वॉल्व करके plagiarism का कंसेप्ट बनता है। अगर इन सब चीज़ों में से कुछ भी इन्वॉल्व है, दैट मीन्स वो plagiarism के अंदर आ रही है।
ठीक है, यहाँ तक मैं आशा करती हूँ कि आपको plagiarism समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, कैटेगरीज इन्वॉल्व इन plagiarism. Plagiarism में क्या-क्या कैटेगरीज हो सकती है, किस तरीके से आप plagiarism हो सकता है या कर सकते हैं। एक्सीडेंटली यानी कि बाय डिफ़ॉल्ट plagiarism करना, ठीक है, किसी और का समवन वर्क आपने डाल दिया और उसको कंसेंट नहीं दिया, क्रेडिट नहीं दिया, एक्सीडेंटली आपने उसका plagiarism ले लिया। इंटेंशनली जान के आपने वो कंटेंट लिया और उसको थोड़ा सा चेंज करके, फॉन्ट चेंज करके या और भी कुछ चेंजेस उसमें डाल के आपने उसको क्रेडिट ना देके अपना, अपने काम में शामिल कर लिया और अपना वर्क बना लिया। अनइंटेंशनली वही हमने कहा कि हमें कभी कभार लगता है कि हमने ये ओरिजिनली डिनोट किया है पर वो पहले से ही किसी और का भी वर्क होता है। इसी के लिए पीएचडी के अंदर या डेजर्टेशंस और थीसिस के अंदर लिटरेचर रिव्यू किया जाता है, सो दैट हमें पता चल सके कि वो चीज़ें कहाँ कहाँ पे उस पर कितना डेवलपमेंट हो चुका है, कितना लिटरेचर बन चुका है। तो अनइंटेंशनली जो plagiarism किया जाता है वो इसकी कैटेगरी के अंदर आता है। और सेल्फ plagiarism यानी कि पब्लिश कंटेंट या अनपब्लिश कंटेंट में से हम खुद से plagiarism ले रहे हैं और वो अपने, अ, वर्क के अंदर शामिल कर रहे हैं, दैट इज सेल्फ plagiarism. तो ये कैटेगरीज हैं plagiarism की, which is accidental, intentionally, unintentionally and self plagiarism. These are the category जो कि plagiarism में ये तरीकों की वजह से आप plagiarism को चोरी कर सकते हो या मतलब किसी और का स्टफ आइडियाज़ एक्सचेंज कर सकते हो विदाउट हिज और हर कंसेंट। आगे बढ़ते हैं, that is related to methods of plagiarism. Methods of plagiarism की अगर हम बात करें, मेथड्स ऑफ plagiarism काफ़ी सारे होते हैं, सिमिलरली टाइप्स भी इसी में ही इन्वॉल्व हैं। बहुत सारे मेथड्स होते हैं। एक होता है कॉपी पेस्ट वर्क। ये वर्ड आपने काफ़ी बार सुना होगा, copy paste, M S Word use कर रहे हैं आप, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं, ये टर्म बहुत ही कॉमन है। तो ज़्यादातर क्या होता है, टाइम सेव करने के लिए या जब हमारे पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं होता, information नहीं होती, तो एज इट इज़ किसी का जो पब्लिश कंटेंट होता है आप उसमें से कॉपी करते हैं कंटेंट एंड उसको एज इट इज़ ला के पेस्ट कर देते हैं और उसका फॉन्ट वगैरह चेंज कर देते हैं। That is a type of plagiarism, method of plagiarism copy paste के थ्रू। ज़्यादातर टाइप में यही plagiarism देखने को मिलता है, चाहे वो थीसिस डिसर्टेशंस हो या पीएचडी डॉक्यूमेंट्स हो इन केस। तो ये भी डिटेक्ट की जा सकती है बाय plagiarism डिटेक्टेशन सॉफ्टवेयर। तो कॉपी पेस्ट के अंदर आपको समझ में आया होगा, लाइक फॉर एग्जांपल कॉपी का जो फंक्शन है वो ईच एंड एवरी सॉफ्टवेयर और each and every computer desktop पे अवेलेबल होता है। आप कॉपी करके पेस्ट कर रहे हो दूसरी जगह पर उसी डॉक्यूमेंट को, दैट डजेंट मीन कि वो आपका एक अलग डॉक्यूमेंट बन गया, नहीं, आपने किसी और का वर्क ही कॉपी किया और उसको पेस्ट कर दिया। इट्स लाइक अ चीटिंग, ठीक है, that is copy paste work in plagiarism.
दूसरी चीज़ आती है आइडिया plagiarism. किसी का आइडिया है, किसी की प्रॉपर डेफिनेशंस है, कोटेशन है, उसको ही आपने लेकर एज इट इज़ कुछ वर्ड्स, कुछ सिनोनिम्स यूज़ करके, एंटोनिम्स यूज़ करके एक्सचेंज कर दिया, that is idea plagiarism. Same idea आपने अपनी तरीके से इम्प्लीमेंट किया, but idea is the same, idea वही चल रहा है, तो वही आइडिया इम्प्लीमेंट कोई एक ही इंसान करेगा, तो वही चीज़ आप दोबारा चाहे किसी भी तरीके से करो, काम तो वही होएगा, आइडिया आर द सेम, तो इसलिए ये आइडिया plagiarism के अंदर आएगा। पैराफ्रेसिंग, पूरा पैराग्राफ्स के अकॉर्डिंगली आप plagiarism कर रहे हो, पूरा पैराग्राफ जब आपका सेम आ रहा है, पैराफ्रेसिंग आप उसके अंदर करते हैं, कुछ भी टॉपिक्स उसमें चेंज करके थोड़ा सा अपनी डेफिनेशंस ऐड करके उसमें, वो पैराफ्रेसिंग आपकी plagiarism आ जाती है। Artistic plagiarism like audio, video, images किसी की, जैसे गूगल इमेजेस होती है तो नीचे आपने देखा होगा लिखा होगा image act as a copyright to information की ये कॉपीराइट के अधीन है, अगर आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो आपको क्रेडिट भी देना पड़ेगा। समटाइम्स आपको गूगल पे भी कॉपी नहीं करने दिया जाता है कि अलर्टिंग का एक मैसेज आ जाता है कि कॉपीराइट कॉपीराइट कंटेन Information है या कॉपीराइट कंटेन text है, कॉपी पेस्टिंग अलाउड नहीं है। काफ़ी सारी वेबसाइट्स आजकल कॉपी पेस्ट को अलाउ ही नहीं करती, सो दैट कोई और आपका कंटेंट चीट ही ना कर सके। सिर्फ आप उसको पढ़ सकते हो, जैसे ही आप कॉपी पेस्ट उस पर करना चाहोगे वो अलर्ट शो कर देगा या करेगा ही नहीं। तो दैट इज़ आर्टिस्टिक plagiarism, जो कि ऑडियो किसी की चुरा रहे हो आप, वीडियो चुरा रहे हो, या इमेजेस रिलेटेड Information या आर्ट्स रिलेटेड Information, किसी का भी ये वर्क आप एक्सेस कर रहे हो, इस plagiarism के अंदर वो आ जाता है। Then code plagiarism, coding algorithms, ठीक है, वो आप किसी की चुरा रहे हो, दैट मीन्स ये आपका कोड plagiarism के अंदर आ जाता है। ट्रांसलेटेड plagiarism बहुत ही इंपॉर्टेंट। समटाइम्स हमें लगता है कि कोई बंगाली लिटरेचर है उसको आपने हिंदी में ट्रांसलेट कर दिया, तो वो है तो बंगाली लिटरेचर ही, Information तो वही आ रही है, सिर्फ आपने लैंग्वेज चेंज कर दी। दैट मीन्स ये नहीं होगा कि वो आपने एक नया ओरिजिनल डॉक्यूमेंटेशन बना दिया, वो भी plagiarism के ही अधीन आता है। तो ट्रांसलेटेड डॉक्यूमेंट चाहे आप इंग्लिश टू हिंदी कर रहे हो, हिंदी टू इंग्लिश कर रहे हो, कोई भी लैंग्वेजेस में कर रहे हो, मल्टीलिंगुअल लैंग्वेजेस में कर रहे हो, बोथ आर सेम, इसी के अंदर वह सारा एकत्रित होगा या सेम दिया जाएगा। मिसकंसेप्शंस, काफ़ी बार हमने कभी गलत किसी का एक्सेस कर लिया Information, उसको थोड़ा सा चेंज कर दिया, मैनिपुलेट कर दिया डेफिनेशन को, पर जो डेफिनेशन की आपकी टर्म आ रही है या बिल्कुल डेफिनेशन की चीज़ आ रही है वह बिल्कुल सेम रहेगी।
वो आपको चाहे किसी भी साइट से आप उसको डिज़ाइन कर लो, प्रोवाइड कर लो, बोथ आर सेम। तो मिसकंसेप्शन की वजह से जो भी plagiarism कभी कभार हो जाता है, चीटेड डॉक्यूमेंट हो जाता है, वो इसके अंदर आपका आता है। तो ये आपके कुछ मेथड्स थे, copy paste, idea plagiarism, paraphrasing, artistic plagiarism, quote plagiarism, translated plagiarism, misconceptions. आगे बात करते हैं टाइप्स ऑफ प्लेगैरिज्म्स की, जो कि इम्पॉर्टेंट है। टाइप्स ऑफ plagiarism बहुत तरीके के होते हैं, इवन मेथड्स भी कभी-कभार टाइप्स ऑफ plagiarism के अंदर ही आते हैं। इनमें से ये जो है ये मेन प्लेगैरिज्म्स के अंदर आएँगे, तो आज हम इनके बारे में जानते हैं। बात करें सबसे पहले डायरेक्ट plagiarism की, यानी कि किसी का पूरा कॉपी करके आपने एज इट इज़ plagiarism में डाल दिया, अपने वर्क में इन्वॉल्व कर दिया, दैट इज डायरेक्ट plagiarism. वन यहाँ से लिया, यहाँ पे पेस्ट कर दिया, यहाँ से लिया, यहाँ पे एक्सेस कर दिया, या एज इट इज़ उतार दिया, as it is without any concern, without any उसमें कोई भी चेंजेस किए बिना, तो that is known as direct plagiarism. ठीक है। दूसरा बात करें मोज़ेक plagiarism, रिलेटेड टू कि आप उसमें से कुछ पैराफ्रेजिंग, कुछ और चीज़ें हटा के थोड़ा सा कंटेंट उसमें से लिया, थोड़ा कहीं से लिया, that is mosaic plagiarism. Okay, self plagiarism, इसके बारे में हम पढ़ ही चुके हैं। पब्लिश डॉक्यूमेंट में से जो लिया जाता है, मॉडिफाई करके खुद से अपनी खुद डेफिनेशन क्रिएट करके आप जो बना रहे हो, that is self plagiarism. Aggregate plagiarism इसके अंदर आता है, डेलिबरेट plagiarism इसके अंदर आता है, आउटलाइन plagiarism इसके अंदर आता है, Information के आउटलाइन को अकॉर्डिंगली ही Information लेकर। इसके अलावा कोलैबोरेशन plagiarism आपके अंदर आता है, जैसे काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट से आपने बहुत सारी चीज़ें ली और उससे एक नया डॉक्यूमेंट बना दिया, that is also known as collaboration plagiarism. तो ये सारे आपके टाइप्स थे plagiarism के। डेलिबरेट एंड एग्रीगेट होता है जब आप काफ़ी सारे plagiarism का एग्रीगेट करके plagiarism कर रहे हो, दो चार चीज़ों का और एक्स्ट्रा मिला के डेलिबरेटली उसको अकॉर्डिंगली प्रोवाइड कर रहे हो। These are the types of plagiarism. Direct plagiarism, mosaic plagiarism, self plagiarism, aggregate plagiarism, deliberate plagiarism, outline plagiarism and collaboration plagiarism. These are the types of plagiarism जो कि हम plagiarism में इन्वॉल्व करते हैं। ये सारे तो टाइप्स थे। अब वो plagiarism अगर आपको मिल जाता है, उससे क्या होगा, आपको बहुत सारे डिफरेंट काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर्स दिए जाते हैं जिनके अकॉर्डिंगली plagiarism को डिटेक्ट किया जाता है। ठीक है, यानी कि आप जैसे इन्फ्लिबिनेट की बात करें तो शोध शुद्धि होता है, वो एक plagiarism सॉफ्टवेयर है जो आपका रिसर्च या डॉक्टोरल डिग्रीज की जो रिसर्च रिपोर्ट्स होती है उनको plagiarism, उनका plagiarism चेक करता है। तो शोध शुद्धि उसके अंदर है मेन। ये एक इनिशिएटिव है बाय इन्फ्लिबिनेट। इस तरीके से बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर है जो कि plagiarism डिटेक्शन सॉफ्टवेयर का काम करते हैं, ताकि ओरिजिनल वर्क पब्लिश किया जा सके और plagiarism यानी कि ये जो चीटेड वर्क्स होते हैं या किसी और का वर्क को विदाउट एनी कंसेंट यूज़ करने वाला जो कंटेंट है जो काफ़ी यूज़ किया जाता है और परफॉर्म किया जाता है, वो चीज़ हम एप्लीकेबल ना कर सके अपने इंफॉर्मेशन सोर्सेज के अंदर। तो ये जो टर्म्स थी रिलेटेड टू plagiarism ये आज हमने डिस्कस करी, which is come under in your unit 1, I think topic 7 है ये आपका, plagiarism and their concept and types, जो कि आज हमने डिस्कस करे। इनके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, टाइप्स पे आ सकता है, मेथड्स, कैटेगरीज रिलेटेड इंफॉर्मेशन आ सकता है या plagiarism के बारे में आपसे पूछा जा सकता है। आने वाले नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम इसके सॉफ्टवेयर्स या इसके टाइप्स कैसे डिटेक्शन होती है plagiarism की, किस तरीके से वो यूज़ किया जाता है, वो डिस्कस करेंगे, ताकि आपको plagiarism रिलेटेड इंफॉर्मेशन की प्रॉपर इंफॉर्मेशन हो जाए या प्रॉपर नॉलेज हो जाए। तब तक के लिए आप इस वीडियो को अच्छे से एक्सेस कीजिएगा। इससे रिलेटेड जो भी कंटेंट आपको लग रहा है, जो आपको डाउटफुल लग रहा है, वो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मेरा यही मोटिव था कि मैं आपको plagiarism रिलेटेड टॉपिक इसी तरीके से जो भी बड़े-बड़े टॉपिक्स हैं या मेन टॉपिक्स हैं वो हम धीरे-धीरे कवर करें। सो, आज की वीडियो में हमने plagiarism टॉपिक कवर किया। होप सो ये वीडियो का ईच एंड एवरी डिटेल या रिलेटेड टू plagiarism आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो इस वीडियो को आप अच्छे से एक्सेस कीजिए और अनदर टॉपिक्स के लिए आप swami vivekanand institute को सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड उससे रिलेटेड लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में बहुत सारे हमने उसमें वीडियो बना के रख सक-, रख रखी है, सो दैट कोई भी और टॉपिक अगर आपका डाउट में है अपना जून अटैम्प्ट के लिए तो आप उसको अच्छे से एक्सेस कर सकते हैं, चाहे वो एसोसिएशन रिलेटेड हो, नेटवर्क रिलेटेड हो या कोई भी अनदर टॉपिक हो। ज़्यादा से ज़्यादा टॉपिक हमारे कवर हो चुके हैं। इसी तरीके से और भी टॉपिक आपके सामने आते रहेंगे related to field, library and information science. Plus UGC-NET के अलावा और भी सारे सिलेबस इसमें इन्वॉल्व हो ही रहे हैं, लाइक के वी एस, एन वी एस, तो उनके बच्चे भी ये वीडियोस देख के अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं अपने आने वाले एग्जाम्स के लिए। तब तक के लिए आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, अपने जून अटैम्प्ट के लिए बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। जो भी डाउट है आप वीडियो के मदद से सॉल्व कर सकते हैं, आप पूछ भी सकते हैं डाउट, बेहिचक पूछिए, आपको वही उसका जवाब मिलेगा। Related to that information field, library and information related जो भी आपकी वीडियोस है या आने वाली जो भी वीडियोस हैं वो टाइम टू टाइम आती रहेंगी, ताकि आपकी तैयारी और अच्छे से हो सके। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, thank you so much.